राष्ट्रीय राजमार्ग के फाटापुकुर पानी कौरी टोल प्लाजा पर फिर पकड़ा गया एक सौ इक्यावन किलो गांजा, चार आरोपी गिरफ्तार। गोपनीय सूचना के आधार पर सिलीगुड़ी एसटीएफ ने फाटापुकुर टोल प्लाजा पर रात भर घात लगाकर बैठने के बाद बड़ी कार्रवाई की। सुबह जब एक संदिग्ध गाड़ी टोल प्लाजा पर पहुंची तो उसे रोककर पूछताछ शुरू की गई। गाड़ी चालक के बयान में विरोधाभास मिलने के बाद पास में मौजूद एक और संदिग्ध गाड़ी को भी रोका गया। पूछताछ के दौरान मामले का खुलासा हुआ। जांच में पता चला कि एक छोटे चार पहिया पिकअप वैन में विशेष रूप से बनाए गए गुप्त चैम्बर में 22 पैकेट में कुल एक सौ इक्यावन किलो गांजा छुपाकर तस्करी की जा रहा था। इस पिकअप वैन को रास्ता दिखाने के लिए एक और बोलेरो पिकअप वैन साथ चल रही थी। घटनास्थल से मौसूम सरकार उम्र 23 वर्ष, हाबलू हुसैन उम्र 24 वर्ष, रफीकुल मियां उम्र 22 वर्ष, उत्तम नारायण उम्र 23 वर्ष को गिरफ्तार किया गया। चारों आरोपी कूच बिहार जिले के निवासी बताए जा रहे हैं। सिलीगुड़ी एसटीएफ अब यह जांच कर रही है कि इस तस्करी में और कौन-कौन लोग शामिल हो सकते हैं। राष्ट्रीय राजमार्ग के फाटापुकुर पानी कौरी टोल प्लाजा पर फिर पकड़ा गया एक सौ इक्यावन किलो गांजा, चार आरोपी गिरफ्तार। गोपनीय सूचना के आधार पर सिलीगुड़ी एसटीएफ ने फाटापुकुर टोल प्लाजा पर रात भर घात लगाकर बैठने के बाद बड़ी कार्रवाई की। सुबह जब एक संदिग्ध गाड़ी टोल प्लाजा पर पहुंची तो उसे रोककर पूछताछ शुरू की गई। गाड़ी चालक के बयान में विरोधाभास मिलने के बाद पास में मौजूद एक और संदिग्ध गाड़ी को भी रोका गया। पूछताछ के दौरान मामले का खुलासा हुआ। जांच में पता चला कि एक छोटे चार पहिया पिकअप वैन में विशेष रूप से बनाए गए गुप्त चैम्बर में 22 पैकेट में कुल एक सौ इक्यावन किलो गांजा छुपाकर तस्करी की जा रहा था। इस पिकअप वैन को रास्ता दिखाने के लिए एक और बोलेरो पिकअप वैन साथ चल रही थी। घटनास्थल से मौसूम सरकार उम्र 23 वर्ष, हाबलू हुसैन उम्र 24 वर्ष, रफीकुल मियां उम्र 22 वर्ष, उत्तम नारायण उम्र 23 वर्ष को गिरफ्तार किया गया। चारों आरोपी कूच बिहार जिले के निवासी बताए जा रहे हैं। सिलीगुड़ी एसटीएफ अब यह जांच कर रही है कि इस तस्करी में और कौन-कौन लोग शामिल हो सकते हैं। राष्ट्रीय राजमार्ग के फाटापुकुर पानी कौरी टोल प्लाजा पर फिर पकड़ा गया एक सौ इक्यावन किलो गांजा, चार आरोपी गिरफ्तार। गोपनीय सूचना के आधार पर सिलीगुड़ी एसटीएफ ने फाटापुकुर टोल प्लाजा पर रात भर घात लगाकर बैठने के बाद बड़ी कार्रवाई की। सुबह जब एक संदिग्ध गाड़ी टोल प्लाजा पर पहुंची तो उसे रोककर पूछताछ शुरू की गई। गाड़ी चालक के बयान में विरोधाभास मिलने के बाद पास में मौजूद एक और संदिग्ध गाड़ी को भी रोका गया। पूछताछ के दौरान मामले का खुलासा हुआ। जांच में पता चला कि एक छोटे चार पहिया पिकअप वैन में विशेष रूप से बनाए गए गुप्त चैम्बर में 22 पैकेट में कुल एक सौ इक्यावन किलो गांजा छुपाकर तस्करी की जा रहा था।
इस पिकअप वैन को रास्ता दिखाने के लिए एक और बोलेरो पिकअप वैन साथ चल रही थी। घटनास्थल से मौसम सरकार उम्र 23 वर्ष, हाबलू हुसैन उम्र 24 वर्ष, रफीकुल मियां उम्र 22 वर्ष, उत्तम नारायण उम्र 23 वर्ष को गिरफ्तार किया गया। चारों आरोपी कूच बिहार जिले के निवासी बताए जा रहे हैं। सिलीगुड़ी एसटीएफ अब यह जांच कर रही है कि इस तस्करी में और कौन कौन लोग शामिल हो सकते हैं।